नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है शो टाइम पे। और इस एपिसोड में हम एक्सप्लेन करेंगे लेगेसीज का सीजन 3 का एपिसोड नंबर 6 और 7 एक साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले भाई लाइक कर दो वीडियो को, जिससे कि मैं सीरीज को कंटिन्यू करता रहूं और कंप्लीट करके एक नई सीरीज आपके लिए लाऊं। तो अब शुरू करते हैं वीडियो को। हम पहले सीन में देख पाते हैं Alaric को, जो बहुत ज्यादा टेंस्ड है किसी पेपर को पढ़ते हुए। और वहीं पर हम देखते हैं उसकी बेटी जोजी आती है, जो स्कूल जाने के लिए तैयार थी। हम देखते हैं अपनी बेटी से अपनी कोई भी प्रॉब्लम शेयर नहीं करता है, उसके लिए लंच पैक करता है। और Alaric वहां से जोजी को जाने के लिए कहता है, क्योंकि उसकी लाइफ में थोड़ी इशू होने वाले हैं, क्योंकि वो एक नॉर्मल स्कूल में जाएगी, उसे टाइम लगेगा एडजस्ट होने में। और ये कहने के बाद उसे वहां से भेज देता है और बहुत ज्यादा टेंस दिखाई दे रहा है। और वहीं पर हम देखते हैं होप को भी, जो बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड है, क्योंकि उसको बार बार विजन्स आने लग रहे हैं लैंडेंट के, और वो उसको भूल नहीं पा रही है। और उसको हेल्प करने के लिए वहां पर लिजी आ जाती है। हम देखते हैं लिजी बोलती है तुम्हें एक काम देना पड़ेगा जिससे कि तुम अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर सको, और वहां पर नए स्टूडेंट्स आने वाले हैं और उनको तुम्हें टूर गाइड बन के पूरे स्कूल दिखाना है। और हम देखते हैं इस बात के लिए होप बिल्कुल भी एग्री नहीं करती है, बट लिजी बोलती है तुम्हें करना ही पड़ेगा, जब तक बाकी बच्चे नहीं आ जाते हैं हमें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही होगी। और don't worry, इतने सारे बच्चे होंगे, तुम्हें किसी से बात करनी नहीं पड़ेगी, सिर्फ जगह दिखानी है और इतना ही काम है। बट हम देखते हैं जैसे बच्चे देखते हैं वो गिनते ये 4-5 ही थे, और ये देख के वो एकदम डिप्रेस होने लगते हैं कि बस इतने बच्चे स्कूल में आने वाले हैं, पहले के स्टूडेंट्स भी भाग चुके हैं और ये 3-4 बच्चों से होगा क्या इनका। और ये सोचते हुए सब लोग डिप्रेस होते हैं। और अब हम देखते हैं वहां पर स्कूल का टूर स्टार्ट करते हैं, बट यहाँ पर होप फिर से हलूसिनेट करने लगती है। और जैसे वो ये सब कर रही थी उससे उसका मैजिक कंट्रोल नहीं होता है, और वहां पर उसे लिजी शांत करने का ट्राई करती है। और हम देखते हैं स्कूल दिखाते टाइम सारे स्टूडेंट बोर हो चुके थे, जो 3-4 बच्चे नए आए हैं उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है इस जगह में, और यहाँ से जाने का ट्राई करते हैं। बट तभी वहां पर गेट खुलते हैं और 4 स्टूडेंट आते हैं। और हम देखते हैं MG अपने दोस्तों के साथ आया था, और ये देख के लिजी को लगता है कि और बच्चे कहाँ पर हैं, बाकी स्टूडेंट्स भी तो आने चाहिए थे ना वापस। बट हम देखते हैं MG साफ कर देता है कि और कोई स्टूडेंट नहीं आ रहे हैं, और ये सोचते हुए ज़्यादा डिप्रेस होने लगते हैं। और यहाँ पर Alaric के साथ मीटिंग करते हैं कि अब क्या किया जा सकता है स्कूल को बचाने के लिए, क्योंकि जो स्टूडेंट्स थे वो तो वापस नहीं आने वाले हैं, और उनके पेरेंट्स को जब पता चला इन लड़ाई के बारे में, मेलोवोर के बारे में, तो उनने किसी और स्कूल में उनका एडमिशन करा दिया है और हमको इन्हीं बच्चों से काम चलाना पड़ेगा। और ये कहने के बाद वहां से जाने लगता है और बहुत ज़्यादा डिप्रेस था। और इसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि जो नया स्टूडेंट था वो वैम्पायर था, और वो सारी इनकी बातें सुनने लग रहा था और बाकी दोस्तों को भी बता देता है कि इनकी सिचुएशन में कुछ गड़बड़ है और शायद इनको हर चीज़ की जरूरत है, यहाँ तक कि पैसों की भी।
और अब टूर कंटिन्यू होता है उन स्टूडेंट्स का एक जगह से दूसरी जगह पे, बट हम देखते हैं होप अपने मैजिक पे कंट्रोल नहीं रख पा रही थी और उसे कंट्रोल करने के लिए कहता है केलब, और वहां पर बोलते हैं कि वो बिल्कुल सही है, बट केलब के डाउट थे कि ऐसे ही चलता रहा तो स्टूडेंट भाग ना जाए, क्योंकि आधे स्टूडेंट तो बीच में वैसे भाग चुके हैं। और वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे सब लोग टेंस्ड हो रहे थे इन सब चीज़ों को कैसे हैंडल करेंगे। और वहीं पर हम देखते हैं MG बोलता है कि मेरा भी ब्रेकअप हुआ है अलीशा से, तो मुझे थोड़ा ब्रेक चाहिए। और वहीं हम देखते हैं जेड उससे माफी मांगने का ट्राई करता है, बट वो उसको माफ नहीं करता है उसकी गर्लफ्रेंड के साथ इंटीमेट होने के लिए। और वहां पर ना वो अपनी गर्लफ्रेंड से बात करना चाहता है, किसी और से भी नहीं, और यहाँ से MG चला जाता है। और वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे बहुत ज़्यादा खुश हो चुका था Alaric, क्योंकि मिनिमम थर्टी स्टूडेंट्स चाहिए थे उसे उस मोमेंट पे, और उसने कुछ पेरेंट्स को फोन करा के थर्टी बच्चों के नाम लिखवा लिए थे। बट ये देख के लिजी बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि उसके अंदर दो ऐसे नाम थे जो स्टूडेंट है ही नहीं, एक तो रफेल था और दूसरा था लैंडेंट, जिनके नाम उस तीस लोगों की लिस्ट में थे, मतलब उन्हें दो और नाम चाहिए। और ये सोच के वो टेंस होने लगते हैं। और वहीं पर हम देखते हैं होप सबको लीड करने लग रही है और वहां पर दिखाने लगती है पूरा कैंपस और एरिया, जहां पर वो बताते हैं कि यहाँ पर हमारे बर्थडे पार्टीज होती हैं, यहाँ पर हमारे इवेंट्स होते हैं, म्यूजिकल होते हैं। और ये सारी बातें बताते हुए स्टूडेंट्स को इमेजिन करने लगती है लैंडेंट को, और उसकी यादों में खोने लगती है बात करते करते। और जैसे वो ज्यादा ही खो जाती है, हम देखते हैं उसका मैजिक बर्स्ट होता है जिसे सब लोगों को दूर फेंक कर मारती है और सब लोग बेहोश हो जाते हैं। और हम देखते हैं होप को पता नहीं था वो करने क्या लग रही है। और अब ये हादसा होने के बाद सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं और सॉल्यूशन निकालने का कोशिश करते हैं सारी प्रॉब्लम का, क्योंकि उन्हें दो बच्चों के नाम तो पक्का लिखवाना ही है वरना स्कूल बंद हो जाएगा। और वहीं हम देखते हैं हर कोई एक स्टूडेंट को चुन लेता है, जहां पर उस विच के पास पहुंच चुका था केलब। और हम देखते हैं केलब उसको बताने लगता है स्कूल कितना अच्छा है, बट विच बोलती है तुम झूठ बोल रहे हो, कुछ तो बात है जिसने हमको मैजिक से दूर फेंक के मारा, जिसका नाम होप है मेरे हिसाब से, उस लड़की के साथ कोई तो गड़बड़ है और तुम बता नहीं रहे हो। यहाँ पर अगर सब लोग सेफ होते तो सब लोग स्कूल छोड़ के क्यों जाते। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है और बोलती है तुम अच्छा पियानो बजाते हो बट तुम्हारी प्रॉब्लम यह है कि तुम मुझसे अभी सच नहीं बोल रहे हो। और वहां से वो चली जाती है। और वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे लिजी तो बिल्कुल अपने एटीट्यूड में थी, उसको तो ज्यादा भाव नहीं देना है। और वहीं हम देखते हैं उस विच के साथ बात करने की कोशिश करती है जो फिनोलपी के स्कूल से आई थी, और वो बताने लगते हैं कि फिनोलपी बताती है तुम्हारी बहन स्कूल की बेस्ट चीज थी और, और क्या है स्कूल के अंदर। और हम देखते हैं लिजी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है वो विच, बट इग्नोर करने का ट्राई करती है, पूरी जगह दिखाती है। बट हम देखते हैं वो विच वहां से चली जाती है क्योंकि उसको ज्यादा इंटरेस्ट नहीं था। बट हम देखते हैं इस मोमेंट पे उस वैम्पायर को जो अभी Alaric के साथ में है, और वहां पर हम देखते हैं Alaric उसको मैनिपुलेट करने का ट्राई करता है किसी तरह वो साइन करे और स्कूल में एडमिशन ले ले। बट तभी वो बताता है कि उसको एक वैम्पायर हंटर को ढूंढने के लिए भेजा गया है, जहां पर उस वैम्पायर हंटर ने उसके सो कॉल्ड पेरेंट्स को मारा था। हम देखते हैं वो किसी और की नहीं बल्कि Alaric की बात करने लग रहा था, और Alaric पर अटैक भी करता है उसे मारने के लिए, बट Alaric उसे बेहोश कर देता है, बांध देता है और फिर भी ट्राई करता है कि किसी तरह वो साइन कर दे। बट हम देखते हैं वो साफ कर देता है कि उसको एडमिशन नहीं चाहिए स्कूल में, वो तो सिर्फ मारने के लिए आया था। बट उसी मोमेंट पे हम देखते हैं Alaric उसे एक्सप्लेन करता है कि हाँ वो एक टाइम पे वैम्पायर हंटर था, बट वो इतना बुरा नहीं है।
और अब वहीं हम देख पाते हैं होप को जो अकेला टाइम स्पेंड करना चाहती थी अपने गुस्से कंट्रोल करने के लिए और चीज़ों को यहाँ वहाँ फेंकती है। और हम देखते हैं जैसे वो फेंकने लगती है पेंट बोर्ड पे एक बेकार सी पेंटिंग बन जाती है वो सब कलर फेंकने की वजह से, और वहीं पर वो विच आ जाती है। और हम देखते हैं कि तुम तो होप हो ना जिसने वो पहले वाली चीज़ की थी, हमको गिरा दिया था, तुम्हारे साथ प्रॉब्लम क्या है। बट हम देखते हैं होप उसे वहां से जाने के लिए कहती है, बट वो बोलती है नहीं मुझे पता करना है, पर सब लोग झूठ बोलने लग रहे हैं, कोई तो सच बोलो। और वैसे भी तुमको प्रॉब्लम है, तुम्हारे अंदर की इतनी एनर्जी है जो बाहर निकलने लग रही है गुस्से में, तो उसको कंट्रोल करने का कोई तो होगा। बट तभी वो बता देती है कि उसके जो बॉयफ्रेंड है उसकी डेथ हो चुकी है और वो उसको वापस नहीं ला सकती है, इस वजह से बहुत ज़्यादा सैड है। और हम देखते हैं उसको शांत करने का ट्राई करती है विच, और इस विच का नेचर बहुत ही ज़्यादा स्वीट था। हम देखते हैं उसको कंट्रोल करने का ट्राई करती है उसके गुस्से को भी, और बोलती है तुम घूमने जा सकती हो। बट तभी होप साफ कर देती है कि ये उसका घर है, उसको यहाँ सबसे अच्छा लगता है, और इस मोमेंट पे सैड फील कर रही है उसके बॉयफ्रेंड की डेथ की वजह से। और हम देखते हैं बहुत ज़्यादा सैड होने लगती है, बट तभी होप उसके सामने डील रख देती है कि तुमको हम स्कूल में इसलिए लाना चाहते हैं क्योंकि स्कूल बंद होने से बचाना है, और अब तुम्हारी मर्जी है जो तुम चाहो। वो विच उनको हेल्प करने के लिए बिल्कुल तैयार थी और हम देखते हैं वो साइन कर देती है। और वहीं पर हम देखते हैं वो वैम्पायर तो साइन करने वाला है नहीं, बट तभी वो बहुत ज़्यादा Alaric टेंस्ड होता है कि एक और बच्चा चाहिए। बट तभी हम देखते हैं दूसरे वाली विच थी जो लिजी के साथ थी वो आ जाती है और साइन करने के लिए तैयार थी, क्योंकि वो वेड की ऑनलाइन फ्रेंड बन चुकी थी बहुत पहले और बहुत टाइम से चैटिंग कर रहे थे, बट रियल में कभी मिले नहीं थे। और ये देख के लिजी को शांति मिलती है कि उसकी वजह से कोई बात नहीं बिगड़ी और वेड ने यहाँ पर पहली बार बात संभाल ली है। और अब हम देख पाते हैं सारी चीजें सही हो चुकी हैं, सब स्कूल के अंदर आ चुके हैं। और यहाँ पर MG सारी अलीशा की चीजों को बाहर रखने लगता है और वहां पर उससे बात करने के लिए आती है लिजी, जो उसमें हम इंटरेस्टेड दिखाई दे रही थी, बट साफ कर देता है MG कि उसे टाइम चाहिए, हर चीज ऐसा नहीं हो सकता है जब लिजी को जरूरत हो तब मेरे पास आए, वरना किसी और लड़के के पास जाए, ऐसे नहीं चलने वाला है। और ये कह के साफ कर देती है। और हम देखते हैं लिजी भी सब कुछ समझती है और बोलती है मैं तुम्हें भी टाइम दूंगी, और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। और वहीं पर हम देख पाते हैं जोजी को, जो मिस्टिक फॉल्स के स्कूल में जा चुकी थी और वहां पर पता चलता है उसे कि डोरियन वहां का प्रिंसिपल है नया, और ये देख के उससे गले मिलती है और बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। और वहीं पर हम देख पाते हैं स्कूल में जाने के बाद उसे मिलती है उसकी दोस्त, जिसके साथ वो टाइम बिताना चाहती है, बट उसे अपनी बहन की बहुत ज्यादा याद आने लग रही थी और वहां से वो बाहर आ जाती है और लंच भी अकेले करने लगती है। तभी हम देखते हैं उसके पास ईथन आता है और बोलता है तुम्हारी लाइफ भी हार्ड है, तुम्हें अलग अलग स्कूल में जाना पड़ेगा तो इश्यू तो होंगे ही, जैसे मुझे हो रखे है, मेरी फैमिली यहाँ छोड़ के जा चुकी है मुझे अकेला, और मुझे यहाँ अकेला सर्वाइव करना है, मेरे भी खुद के इतने इश्यूज हैं। और वहीं हम देखते हैं सपोर्ट करने का ट्राई करता है जोजी को, जिससे कि थोड़ा मोटिवेटेड फील करे। और इतनी पॉजिटिविटी लेने के बाद वो सीधा फिंच के पास चली जाती है, जो उसकी बहुत अच्छी दोस्त बन चुकी थी। हम देखते हैं उसको सॉरी बोलती है थोड़ा मिसबिहेव करने के लिए जोजी, और बोलती है कि मुझे नया नया एनवायरनमेंट लगा और मैंने कभी इतनी खुशी चाहिए नहीं थी जो मुझे मिली। और वही हम देखते हैं फिंच के साथ बैठ जाती है और उनकी सुलह भी हो चुकी थी, जहां पर फिंच अपनी स्टोरी बताती है कि जहां उसने 14 की एज में अपनी फैमिली को छोड़ दिया था क्योंकि उसके साथ बहुत ज्यादा इशू होने लग रहे थे, बट आज वो इंडिपेंडेंट है और खुश भी।
और अब हम अगले सीन में देखते हैं लैंडेंट को, जो अभी भी उस अंधेरे में घूमने लग रहा है जैसा हमने लास्ट एपिसोड में देखा था। और वो सीधा जाता है एक दुकान के अंदर जहां पर उसे दिखाई देता है नेक्रोमेंसर आइसक्रीम बेचता हुआ। हम देखते हैं नेक्रोमेंसर का सबसे बुरा सपना था कि वो आइसक्रीम बेच के लोगों के सामने डांस करे, लोगों को खुश करे, जो बिल्कुल नहीं चाहता था। और हम देखते हैं लैंडन वहां आ जाता है और उसे क्वेश्चन करने लगता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है, और तभी वो बता देता है कि मेलेवोर शायद उसे पनिश करने लग रहा है ये सब करने के बाद। और वहां पर बता देता है कि यहाँ पर सबके लिए उसे डांस करना है जो बिल्कुल भी नहीं करेगा। और हम देखते हैं ये कहते हुए गुस्सा होने लगता है। और हम देखते हैं लैंडेंट उसे छोड़ के जाने वाला था, बट वो साफ कर देता है कि उसके पास एक चाबी है यहाँ से बाहर जाने की, बट थिंग is उसको बांध के रखा हुआ है मेलेवोर ने, तो अगर ये खोल पाए तो शायद उसकी हेल्प हो जाएगी और वो दोनों मिलके काम कर सकते हैं ना। हम देखते हैं लैंडेंट उस पर बिल्कुल यकीन नहीं करता है और फ्री का मिल्क शेक पीने लगता है। हम देखते हैं वो करते करते उसको समझ नहीं आ रहा था कि आगे क्या करूं, और हेल्प करने की कोशिश करता है और कहता है कि तुमने किसी से प्यार किया लाइफ में, किसी को पसंद किया? तो मेलेवोर साफ कर देता है कि जिसको भी उसने पसंद किया है, प्यार किया, उन सबको उसने मार दिया है, तो ऐसा कोई भी नहीं है जो जिंदा हो। और तभी हम देखते हैं वो सोचते हैं कि कैसे हो सकता है कि कुछ तो होगा जो इन हथकड़ियों को इससे खोल सके। और तभी हम देखते हैं वो बोलते हैं डांस करो, बट मेलेवोर साफ मना करता है कोई बेवकूफाना चीज इंसानों वाली बिल्कुल नहीं करेगा। हम देखते हैं उसको लैंड एक्सप्लेन करने का ट्राई करता है कि मेलेवोर अगर उसे पनिश कर रहा है तो वो चीज उसे पनिशमेंट में देगा जो बिल्कुल पसंद नहीं करता है। और हम देखते हैं ये कहने के बाद बोलता है if you are happy then clap your hands. जैसे वो तालियां बजाता है उसकी हथकड़ियां खुल जाती हैं और ये देख के बहुत ज्यादा खुश है। और लैंडन बोलते हैं, देखा मैंने हेल्प कर दी ना। बट हम देखते हैं नेक्रोमेंसर के कुछ और ही प्लान थे। उसके पास जाता है, मुक्का मार के बेहोश करता है और लैंडेंट को भी अपनी जैसी हथकड़ी बांध देता है जिससे कि लैंडेंट यहाँ से भाग कर ना जाए और उसको हेल्प करे यहाँ से भगाने में। हम देखते हैं नेक्रोमेंसर की हेल्प करने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं था, बट वो चाबी देखने के बाद समझ जाता है कि ये चाबी मिस्टिक ग्रिल्स के रेफ्रिजरेटर जैसी है, क्योंकि वो मिस्टिक ग्रिल्स में काम किया करता था। और ये देखते ही समझ जाता है नेक्रोमेंसर कि रेफ्रिजरेटर के अंदर से ही रास्ता होगा रियल वर्ल्ड के अंदर जाने का। हम देखते हो भागने लगता है, बट उसको बांधा हुआ था लैंडन ने अपने साथ में, तो गिरते हैं एक दूसरे को मुक्का मारते हैं, लड़ते भिड़ते हुए अंदर पहुंच जाते हैं जहां पर नेक्रोमेंसर उसे बांध देता है। बट हम देखते हैं जैसे ही ताला खोलता है उस जगह को देखता है और समझ जाता है कि हाँ मैं रियल वर्ल्ड में जा सकता हूँ। और नेक्रोमेंसर बहुत ज्यादा खुश था और जैसे कूदने वाला था तब तक हम देखते हैं उसकी हथकड़ियों की चेन लैंडेड उसके गले में फंसा देता है और उसको मुक्के मार मार के मार देता है। और जैसे ही नेक्रोमेंसर मरता है उसकी हथकड़ियां भी खुल जाती हैं। और हम देखते हैं वो कूदने के लिए तैयार था उस रेफ्रिजरेटर के अंदर जो उसे रियल वर्ल्ड के अंदर ले जाएगा। बट मैं सोचता हूँ यार गाइस इसने आइसक्रीम के 3-4 पैकेट क्यों नहीं उठा लिए फ्री के, और बिना आइसक्रीम के पैकेट के ही वो सीधा अंदर कूद जाता है। हम देखते हैं कूदने के बाद वो पहुंच जाता है प्रिजन वर्ल्ड के अंदर, ना कि रियल वर्ल्ड के अंदर। हम देखते हैं प्रिजन वर्ल्ड के अंदर जाने के बाद उसे हर जगह तबाही तबाही दिखाई देती है और यहाँ पर मेलेवोर उसे अपने पास लाना चाहता था और ये सारा प्लान मेलेवोर का ही था।
और वहां हम देखते हैं लैंडन एक लेटर लिखता है और वहां पर वो पोस्ट करने वाला था, उस जगह पे रख के जाने वाला था, जिसमें लिखता है कि मैं लैंडन टू एक ह्यूमन, ना मेरे पास कोई सुपर पावर्स हैं और इस अल्टरनेटिव डायमेंशन में मैं फंसा हुआ हूँ और मेरी गर्लफ्रेंड होप मुझे बचा सकती है, अगर वो आएगी तो ही बच पाऊंगा वरना मैं यहीं पर हूँ। और हम देखते हैं वो लेटर वहां पर रखता है और एक नेकलेस सा पहनता है और वहां से चला जाता है। और हम देखते हैं उस पेज को कोई खींचता है जबरदस्ती और वो फट जाता है। और हम देखते हैं लैंडन यहाँ पर अकेला था इन मॉन्स्टर्स के साथ में। और यहीं पर एपिसोड खत्म होता है। और अब शुरू करते हैं नेक्स्ट एपिसोड को, जहां पर हम देखते हैं अगला दिन यहाँ पर स्टूडेंट्स कुछ आ चुके हैं और कुछ आने बाकी हैं, जहां पर ये सारे मिलके फंड रेजर स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि जितनी भी उनकी ट्रिप्स थी, पूल पार्टीज थी, वो लगभग खत्म हो चुकी है क्योंकि उनके पास फंड नहीं बचे हैं। और हम देखते हैं इसको लिजी सोल्समैन लीड कर रही थी और बोलते हैं कि हम सब कुछ करेंगे अपने फंड को वापस पाने के लिए। बट तभी हम देखते हैं वहां पर एक आदमी आता है जहां पर वो एक मैसेज लेके आया था स्कूल के लिए कि उन्हें प्रॉपर्टी टैक्स भरना है $91,000 का, जो बहुत ज्यादा होते हैं। और ये देखने के बाद लिजी सोल्समैन बोलती है हमको फंड रेजर डे बनाना पड़ेगा, ना कि मंथ, जल्दी से जल्दी ज्यादा से ज्यादा पैसा इकट्ठा करना पड़ेगा। और बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है कि वो अपने स्कूल को खोना नहीं चाहती है और अगर प्रॉपर्टी टैक्स टाइम पे नहीं भरा तो उन्हें स्कूल छोड़ना पड़ेगा। और ये सोचते हुए सब लोग डरने लगते हैं। और अब हम देख पाते हैं होप की जो मेंटल स्टेटस था वो और खराब होते जा रहा है, बट वो विच जाके हेल्प करने के लिए तैयार है और बोलते हैं मैं कैसे एक्टिविटी कर सकते हैं जिससे कि तुम शायद उसको भूलो भी और एक अच्छे से मेंटल स्टेट पे पहुंच जाओ होप। और हम देखते हैं होप को हेल्प करने का ट्राई करती है और वहीं पर Alaric तैयार होता है बैंक जाने के लिए, ये कुछ तो हो सकता होगा ना। और वहां पर केलब उसे ज्वाइन करना चाहता है क्योंकि वो कंपेल करके सब कुछ भुलवा देगा और उन पे शायद लोन ना रहे। बट हम देखते हैं साफ मना कर देता है ये सब करने के लिए। Alaric की बोलता है हम चीटिंग नहीं करेंगे, बट तभी Alaric से बोलता है कि ऐसी कौन सा बैंक है जो चीटिंग नहीं करता है, हमारा सारा पैसा खा जाता है। और तभी हम देखते हैं केलब को मना करता है अपने साथ आने के लिए और Alaric अकेले जाने लगता है वहां से। और अब वही हम देख पाते हैं कि MG बार बार अलीशा से बात करने का ट्राई करता है, बट अलीशा ने उसके लिए मैसेज छोड़ा था कि वो बात नहीं कर सकती है। और वहां पर हम देखते हैं MG ने उससे एक होलोग्राम के लिए कुछ कहा था, बट हम देखते हैं अलीशा उसमें कोई भी इंटरेस्टेड नहीं है। और वहां पर उसका एक टॉय बार बार अपना रूप बदल रहा था और ये देख के वो छुपाने लगता है उस टॉय को क्योंकि उस कमरे में आ चुकी थी लिजी। हम देखते हैं लिजी उसे काम सौंपती है और उसको पनिश करना चाहती है कि उसने सुबह की असेंबली मिस की है। बट हम देखते हैं MG उस काम को एक्सेप्ट कर लेता है ना चाहते हुए भी और उसको अपने कमरे से बाहर भेज देता है। और वहां पर हम देखते हैं होलोग्राम वापस उस टॉय से एक डिब्बे में बदल जाता है और बार बार MG उसको खोल के देख रहा था जैसे कि उसने कुछ मंगवाया था अलीशा के हाथों। और वहीं पर हम देखते हैं फंड रेजर का सब कुछ रेडी हो चुका था, बट वहां पर कोई पहुंचा नहीं और ये देख के लिजी को गुस्सा आ रहा है और वो कोई स्पेल करना चाहती है, बट वहां पर आके केलब उसे साफ मना करता है किसी भी स्पेल करने के लिए। बट वहां पर अपने आप एक रेनबो आने लगता है और उसको लगता है कि शायद लिजी ने कुछ किया है, बट लिजी साफ मना करती है और केलब पता करना चाहता है कि ये कर कौन रहा है। और वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे वो पकड़ लेता है एक लेप्रिकॉन को।
और हम देखते हैं ये बिल्कुल हैरी पॉटर वाले जैसे क्रीचर्स है उस टाइप के हैं। और हम देखते हैं इनके आसपास रहने की वजह से वहां पर बहुत ज्यादा वेल्थ आ जाती है, पैसे वाले लोग आ जाते हैं। But at the same time ये वहीं जाता है जहां पर इसको पैसा दिखाई देता है। और ये देखते हैं उनने उसको कैप्चर कर लिया था और यहाँ पर प्लान था लिजी का उससे पैसे बनाने का। बट हम देखते हैं केलब इसके लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं है, बट लिजी की बात मानकर उसको वो अपने पास ही रखते हैं, जिसकी वजह से वहां पर बहुत सारी वेल्थ आ सके। और हम देख पाते हैं ऐसा होने भी लगता है, वहां पर बहुत सारे अमीर बूढ़े लोग आ जाते हैं जो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट करने लग रहे थे, पैसा उड़ाने लग रहे थे और यहाँ पर पूरी पार्टी में बदल चुकी है जगह। और ये देख के सब लोग वहां पर खुश हैं। और वहीं पर हम देखते हैं MG भी काम कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारी कुकीज खाई जा रही है तो बनाई जा रहा है, बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो चुका है। और वहां पर जोजी उसे हेल्प करने के लिए आती है, बट बोलती है मुझे दोपहर तक वापस जाना है। हम देखते हैं MG के साथ वो कुकीज बनाने में हेल्प करने लगती है और वहीं पर हम देख पाते हैं होप को हेल्प करने लगती है वो विच जो उसकी अभी नई दोस्त बनी थी, और बोलती है अगर तुम्हें उसे भुलाना होगा लैंडेंट को तो तुम्हें उसके बारे में कुछ चीजों को रखकर बाद में छोड़ना होगा, जिस तरह की उसकी अस्थियां जो तुम अब तक लेके घूमने लग रही है उस लिक्विड को। और हम देखते हैं उससे एक मूर्ति बनाने के लिए कहती है जो बिल्कुल लैंडेंट की जैसी दिखती हो। हम देखते हैं पहले तो होप मना करती है, बट बाद में उसकी बात मानने के बाद उसकी एक मूर्ति बनाती है और ये देख के विच बोलती है तो बहुत ही हैंडसम था। और हम देखते हैं होप बहुत ज्यादा निराश थी इस मोमेंट पे क्योंकि वो लैंडेंट से शायद कभी ना मिल पाए, और बोलती है हाँ था तो, बट अब मुझे इसे बुलाना होगा। बट तभी उस कमरे में एक लेडी भागते हुए आती है और बोलती है ये पेंटिंग किसकी है, मुझे खरीदनी है अभी के अभी। बट हम देखते हैं साफ मना कर देती है होप कि वो इसको बेचने नहीं वाली है। और वहीं पर हम देखते हैं विच बोलते हैं बेच दो ना, ये नाइन्टी वन थाउजेंड डॉलर देने के लिए भी तैयार होगी। और हम देखते हैं इसके बावजूद होप मना कर उस स्ट्रक्चर को बेचने के लिए, बट हम देखते हैं वो बूढ़ी औरत उस पर अटैक करने की कोशिश करती है क्योंकि वो ऑब्सेस थी उसको खरीदने के लिए। और हम देखते हैं गुर्दे छील देती है एक मुक्का मारते ही होप और उसको बेहोश कर देती है और समझती है यहाँ कुछ तो गड़बड़ चलने लग रही है जिसका उसे पता लगाना है। और तभी हम देखते हैं होप सीधा जाती है लिजी के पास में, क्योंकि कुछ वो ज्यादा ही चिल आउट नजर आ रही थी। उसके पास जाती है, उसे पता करने का ट्राई करती है यहाँ पर क्या गड़बड़ चल रही है, क्योंकि वहां पर लोग लड़ना शुरू कर चुके थे और ऐसा होप के साथ भी हुआ था। और हम देखते हैं इसके बाद लास्ट में लिजी बताई देती है कि वहां पर एक लेप्रिकॉन है। और हम देखते हैं ये सोचते हो होप और टेंशन लगती है क्योंकि ये तो एक मेलावोर मॉन्स्टर है, मेलावोर को तो हमने ट्रैप कर दिया था प्रिजन वर्ल्ड के अंदर, तो ये मॉन्स्टर वापस कैसे आ रहे हैं। और हम देखते हैं लिजी बिल्कुल चिल आउट थी क्योंकि पैसे आने लग रहे हैं, बट होप बिल्कुल भी खुश नहीं थी। और हम देखते हैं विच सोचती है कि इतने सारे सीक्रेट हमसे छुपाए गए हैं, यहाँ पर कोई मेलावोर नाम का मॉन्स्टर है जो सबको खा जाता है और वहां पर वो एक अदर डायमेंशन क्रिएट करता है और उसको प्रिजन वर्ल्ड के अंदर बंद करके रखा हुआ है। हम देखते हैं यहाँ पर होप को इतना गुस्सा आ रहा था कि वो लिजी को जान से मारना चाहती थी, बट वहां पर आके केलब उसे रोकता है और हमें पता चलता है कि होप का प्लान है उस मॉन्स्टर को पकड़ो, उससे इंफॉर्मेशन निकालो और उसे मार दो। बट हम देखते हैं लिजी चाहती थी कि उससे पैसा कमाना, बट हम देखते हैं होप का कोई भी प्लान नहीं था ऐसा। वो चाहती है सिर्फ लेप्रिकॉन से पता कर सके कि मेलावोर मॉन्स्टर कहाँ से आने लग रहे हैं और शायद लैंडेंट का भी पता चल जाए। और हम देखते हैं उसको स्टडी करने के लिए खुद चली जाती है उसकी जेल के अंदर, जहां पर लेप्रिकॉन को टॉर्चर करने लगती है होप, क्योंकि उससे उसको इंफॉर्मेशन निकालनी ही थी।
बट हम देखते हैं विच आके उसको मना करती है सब करने के लिए और तभी होप का प्लान था उसको फॉलो करना, जिससे कि वो मेलोवोर पिट तक उसे लेकर जाए। हम देखते हैं उस मॉन्स्टर लेप्रिकॉन को छोड़ देती है और वहां पर लोकेटर स्पेल से उसका पीछा करने लगती है। और वही हम देखते हैं लोग पागल हो चुके थे अपने पैसे देने के लिए। और वहां पर हम देखते हैं केलब समझाने का कोशिश करता है लिजी को कि अब बेवकूफाना हरकत ना करे, बल्कि अब ध्यान दे अपने स्कूल के ऊपर। उनके पास जितना पैसा चाहिए था उतना आ चुका है और इससे ज्यादा पैसे की जरूरत नहीं है। हम देखते हैं इसके बाद लिजी को बात समझ में आती है और वो स्कूल को और बेटर बनाने के लिए तैयार थी और इन सब लोगों को मैजिक से वहां से भगाने के लिए भी। और अब वही हम देखते हैं Alaric को जो पहुंच चुका था बैंक के अंदर, जहां पर वो ट्राई करता है वापस पैसे पाने का, लोन लेने का हर तरीका ट्राई कर रहा था, बट वहां पर कोई तरीका काम ही नहीं कर रहा है। हम देखते हैं Alaric के सामने डील रख देती है कि उसको कोई हो नहीं सकता है और वहां की मेयर बनने की कैंडिडेट जो थी वो बात करने के बार बार ट्राई करती है उससे, बट हम देखते हैं साफ मना कर देता है Alaric कुछ भी करने के लिए। और वहां पर हम देखते हैं उसे मैनिपुलेट करने का ट्राई करती है, बट तभी न्यूज आती है कि एक लेप्रिकॉन बैंक का सारा पैसा लेके वहां से भागने का ट्राई कर रहा है। और ये देख के Alaric एकदम टेंशन होने लगता है और वहां पर बचाने के लिए भागते हैं। और यहाँ पर लोकेटर स्पेल से होप भी आने लग रही थी उसको ढूंढते हुए, क्योंकि उसने सारा पैसा सेल्वाटोर स्कूल का भी खा लिया था। और अब हम देख पाते हैं उसको ढूंढने के लिए वो एक बेसमेंट में आ चुके थे और वहां पर लेप्रिकॉन अटैक कर देता है Alaric पे, क्योंकि वो भी वहां पर पहुंच चुका था। बट हम देखते हैं तभी वो विच उठाती है आसमान में और लेप्रिकॉन को फाड़ देती है। इसने पहली बार अपनी लाइफ में किसी जीव को मारा है। इससे पहले चाहती थी कि कोई मॉन्स्टर, कोई भी ह्यूमन बीइंग हर्ट ना हो, बट Alaric की जान बचाने के लिए उसे ये करना पड़ा। और वहां पर चारों तरफ पैसा ही पैसा फैल चुका था जो उस लेप्रिकॉन ने खाया था। और हम देखते हैं इसके बाद Alaric यहाँ से चला जाता है और होप भी वहां से जा रही थी और ये देख के उस विच को थोड़ा बुरा लग रहा है। और अब हम देखते हैं सेल्वेटो स्कूल में आने के बाद इस टाइम पर Alaric खुश है कि उनके पास इतना पैसा आ चुका है कि वो सारे अपने जितने भी लोन है उसको हटा सकते हैं। और वही हम देखते हैं जब ये सारी चीजें होने लग रही थी उसके पास आता है केलब और हम देखते हैं केलब से खुश था कि उसने जो अपना रोल है वो परफेक्टली निभाया है, थोड़ी बहुत गलती हुई है उसकी बेटी और उससे तो कोई दिक्कत नहीं है। और वहीं पर हम देखते हैं होप को जो सारे पैसे गिनने लग रही थी जो उस मॉन्स्टर ने खाए हुए थे, और हम देखते हैं उनको जमा करके कलेक्ट करने लगती है। और तभी वो विच बोलती है तुम कितनी ज्यादा ऑब्सेस्ड हो मुझे पता है, इसलिए तुम मुझसे गुस्सा हो क्योंकि तुम्हें मॉन्स्टर जिंदा चाहिए था कि तुम मुझसे उसको कुछ उगलवा सको, बट मुझे मिस्टर सॉल्ट्समैन की जान बचानी थी इस वजह से मारना पड़ा, प्लीज समझो। और हम देखते हैं होप उसके बारे में पता करने का ट्राई करती है, जहां पर वो बताती है कि उसकी फैमिली अब नहीं है, अब उसे अकेला रहना पड़ता है और वो सीख रही है और शायद होप को भी सीख लेना चाहिए। बट हम देखते हैं होप बोलती है ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं लेनर्ड को वापस ढूंढ कर रहूंगी। और ये सुनने के बाद वो विच लेनर्ड का जो स्टैचू था उसको उठा के कमरे से बाहर ले जाती है, जिसको देख के होप को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। बट वहां पर वो इतना सारा गोल्ड देख के समझ नहीं पाती है कि ये लेप्रिकॉन मॉन्स्टर इतना सारा गोल्ड कहाँ से लेकर आया है, और उनमें से कुछ आर्टिफैक्ट भी थे।
और वहीं हम देखते हैं जोजी को, जो अपनी डेट पे नहीं जा पाई थी, जो उसे जाना था अपनी दोस्त के साथ में, बट उसको शाम को मिलती है, सॉरी बोलती है और वहां पर हम देखते हैं उसकी दोस्त उसे माफ भी कर देती है और वो दोनों चले जाते हैं एक परफेक्ट डेट पे, ना कि किसी स्टडी डेट पे। और अब हम देखते हैं लास्ट सीन, जहां पर MG Lizzie के पास जाता है, जहां पर लिजी उसका काम करने लग रही थी और ये देख के हैरान था कि लिजी किसी और का काम कर भी कैसे सकती है। और हम देखते हैं लिजी अपने आप को चेंज करने का ट्राई कर रही थी और वहीं पर हम देखते हैं MG अपनी सबसे बड़ी जिंदगी की गलती को एक्सेप्ट करने के लिए वहां पर आया था और बोलता प्लीज मुझे जज मत करना, बट मेरे पास वो असेंडेंट बहुत पहले से रखा हुआ था और मैंने वो तुम्हें नहीं बताया है। और ये सोचते हुए बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगता है, बट वो उसको फिर भी माफ कर देती है। बट वो पीछे मुड़ के देखती है क्योंकि वहां पर पीछे होप खड़ी थी जिसके हाथ में वो असेंडेंट था, क्योंकि उस मॉन्स्टर ने खा लिया था। अब उसकी मरने के बाद उसे वो लेकर आ चुकी थी और तब से उसे घूरने लग रही थी वो। और हम देखते हैं इस टाइम पे बहुत ज्यादा गुस्सा है MG पे, क्योंकि उसने बात छुपा के रखी। लैंडेंट को बचाने का एक ही तरीका था वो असेंडेंट, जो खबरों की माने तो टूट चुका था, खत्म हो चुका था, बट ऐसा रियल में नहीं था। हम देखते हैं ये सोचते हुए बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगता है होप को और यहीं पर एपिसोड खत्म होता है। तो गाइज अगले एपिसोड में देखेंगे कि कीमा बनने वाला है या फिर टंगड़ी फ्राई बनने वाला है MG का होप के हाथों, वो सब देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara and tata.